गुड मॉर्निंग स्टूडेंट बीच में थोड़ा सा हम लोगों का गैप हो गया। हम लोग रे ऑप्टिक्स में ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट चैप्टर पढ़ रहे थे और ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट चैप्टर में हमने आपको ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट क्या है ये बता दिया था और accommodation power of human eye क्या होता है ये बता दिया था और least distance of distinct vision किसे कहते हैं ये बता दिया था और हमने बताया था कि स्वस्थ आँखों के लिए least distance of distinct vision 25 centimetre होता है। यहाँ तक हम लोग पढ़ चुके थे। अब आप अगली हेडिंग डाल लें, angle of vision. Angle of vision. देखिए एंगल ऑफ विजन होता क्या है? कोई भी ऑब्जेक्ट हमारे आई लेंस पर जितना एंगल बनाता है, हमारे आंख पर जितना एंगल बनाता है, उसी को एंगल ऑफ विजन कहते हैं। यानी आप यहाँ डेफिनेशन लिख सकते हैं, the angle formed by an object at eye lens is called angle of vision. अब इसको फिगर से समझा जाए तो एंगल ऑफ विजन का डेफिनेशन सीधा सा है कि कोई भी ऑब्जेक्ट हमारे आई लेंस पर या हमारे आंख पर जितना एंगल अंतर बनाता है, जितना कोण अंतरित करता है, उसी को हम एंगल ऑफ विजन कहते हैं। इसको यदि फिगर से दिखाना है तो मान लीजिए ये हमारा आई लेंस है और आई लेंस के सामने हमने एक ऑब्जेक्ट रख दिया और ये आई लेंस का ऑप्टिकल सेंटर है। अब आपसे पूछा जाए कि ये ऑब्जेक्ट आई लेंस पर कितना एंगल बनाएगा, तो सीधा सा उसका तरीका देख लीजिए आप कि ऑब्जेक्ट जो रखे हैं उसके टॉप पॉइंट से ऑप्टिकल सेंटर को मिला दीजिए, तो ये जो एंगल बनता है उसी को एंगल ऑफ विजन कहते हैं। और यह रे जो जा रही है यह रेटिना पर इतनी बड़ी इमेज बनाएगी। मान लीजिए ऑब्जेक्ट की साइज एच है और लेंस से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस यू है, तो एंगल ऑफ विजन निकालना हो तो वही फार्मूला लगा देंगे, angle is equal to arc upon radius. तो उसी फार्मूले से एंगल ऑफ विजन निकल जाएगा। Angle of vision, angle is equal to arc upon radius यानी एच अपान यू. इसी फार्मूले से एंगल ऑफ विजन निकल जाएगा। दूसरी एक चीज़ छोटी सी यहाँ पर हम बता दें कि जैसे मान लीजिए ये आई लेंस है और आई लेंस के सामने हमने एक ऑब्जेक्ट यहाँ रख दिया और ये आई लेंस का ऑप्टिकल सेंटर है, ठीक। तो ये ऑब्जेक्ट आई लेंस पर एंगल बना रहा है अल्फा। अब यदि इसी ऑब्जेक्ट को हम लेंस के और नज़दीक कर दें और पास खिसका दें इसी ऑब्जेक्ट को, तो अब जो एंगल बन रहा है आई लेंस पर वो पहले से ज़्यादा है। यानी ऑब्जेक्ट जितना ही करीब आएगा आई लेंस के, उतना ही ज़्यादा एंगल ऑफ विजन बनाएगा। और जब ऑब्जेक्ट दूर था तो एंगल ऑफ विजन कम बन रहा था और जो इमेज बन रही थी उसकी साइज भी छोटी थी। लेकिन जब ऑब्जेक्ट को हमने और नज़दीक कर दिया आई लेंस के, तो एंगल ऑफ विजन भी बड़ा बनने लगा और इमेज की साइज भी बड़ी बनने लगी। यही कारण है कि जब हमारे आँख के नज़दीक कोई ऑब्जेक्ट आती है तो हमारे बहुत जब करीब आती जाती है तो उसके द्वारा बनाया गया एंगल ऑफ विजन बढ़ता जाता है और एंगल ऑफ विजन बढ़ते जाने के कारण हमारे आँख पर उसकी इमेज बड़ी बनती है। इसका मतलब कि वो ऑब्जेक्ट हमको बड़ा दिखाई देता है। यही कारण है कि आप देखे होंगे कि कोई एरोप्लेन है, जब हमसे बहुत दूर होता है तो हमें छोटा दिखता है, क्योंकि वो हमारे आँख पर छोटा एंगल ऑफ विजन बनाता है। लेकिन ज्यों-ज्यों एरोप्लेन हमारे नज़दीक आता जाता है हमको बड़ा दिखता जाता है। उसका कारण ये है कि ज्यों-ज्यों पास आता जाता है हमारे आँख पर उसके द्वारा बनाया गया एंगल ऑफ विजन बड़ा होता जाता है और उसकी इमेज हमारे आँख में बड़ी होती जाती है और हमको बड़ा दिखता जाता है। तो बड़ी सीधी सी एक बात स्पष्ट हो गई कि यदि आपसे कहा जाए कि ये ऑब्जेक्ट छोटा क्यों दिख रहा है, ये ऑब्जेक्ट बड़ा क्यों दिख रहा, तो उसका आंसर ये मत दीजिएगा कि ऑब्जेक्ट छोटा है तो छोटा दिख रहा, बड़ा है तो बड़ा दिख रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। बस इतनी सी बात बता दीजिएगा कि जो ऑब्जेक्ट हमारे आँख पर एंगल ऑफ विजन बड़ा बना रहा है वो बड़ा दिखेगा, जो छोटा बना रहा है छोटा दिखेगा। यानी आँख के सामने यदि दो ऑब्जेक्ट रखे जाएं तो एक बड़ा दिखेगा, एक छोटा यदि दिखेगा तो बड़ा वाला बड़ा, बड़ा एक ऑब्जेक्ट बड़ा क्यों दिखा यदि पूछा जाए तो बता दीजिए क्योंकि वो आंख पर एंगल ऑफ विजन बड़ा बना रहा है। और छोटा ऑब्जेक्ट, छोटा ऑब्जेक्ट छोटा इसलिए दिख रहा है दूसरा ऑब्जेक्ट कि वो हमारे आंख पर एंगल ऑफ विजन कम बना रहा है। तो कोई ऑब्जेक्ट बड़ा है इसलिए बड़ा दिखेगा, छोटा है इसलिए छोटा दिखेगा, ऐसा कुछ नहीं है। जो ही एंगल ऑफ विजन ज़्यादा बनाएगा वो हमें बड़ा दिखाई देगा, जो एंगल ऑफ विजन कम बनाएगा वो हमें छोटा दिखाई देगा। ठीक है, ये चीज़ यहाँ पर मेंशन कर लीजिएगा। अब अगली हेडिंग पर आइए। क्लियर हो गया कि जो ऑब्जेक्ट हमारे आंख पर एंगल ऑफ विजन बड़ा बनाएगा वही बड़ा दिखेगा। एग्जाम्पल के तौर पर आप मून को देख लीजिए।
तो मून बहुत बड़ा है, लेकिन हमारे आँख के सामने जिस बिल्डिंग में हम रहते हैं वो बिल्डिंग मून के कंपेयर में बहुत छोटी है, लेकिन बिल्डिंग हमें बड़ी दिखती है और मून हमें छोटा दिखता है। कारण कि मून द्वारा हमारे आई लेंस पर बनाया गया एंगल ऑफ विजन बहुत छोटा है, इसलिए छोटा दिखता है बड़ा होते हुए भी। और हम जिस मकान में रहते हैं वो मकान मून के कंपेयर में भले ही बहुत छोटा है, लेकिन हमारे आई लेंस पर एंगल बड़ा बनाता है, इसलिए हमें बड़ा दिखता है। अब अगला हेडिंग लिखिए, मैग्नीफाइंग पावर। चाहे ऐसा कीजिए, टेलीस्कोप लिख लीजिए। टेलीस्कोप, टेलीस्कोप का नाम आपने सुना होगा, और यदि आपसे पूछा जाए कि टेलीस्कोप होता क्या है तो टेलीस्कोप का एक ही बढ़िया डेफिनेशन बता दीजिए कि वह ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट जो दूर की ऑब्जेक्ट का क्लियर और मैग्नीफाइंग इमेज बनाता है, उसी को हम टेलीस्कोप कहते हैं। ठीक, तो आप इसका डेफिनेशन लिख सकते हैं, an, an optical instrument from which we can see the clear and magnifying image of distant object, of distance objects. यानी वह ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट जिसकी सहायता से हम बहुत दूर रखे ऑब्जेक्ट का क्लियर और मैग्नीफाइंग, मैग्नीफाइंग माने आवर्धित, बड़ा इमेज देख सकते हैं। ठीक है, अब टेलीस्कोप का कंस्ट्रक्शन देखिए। देखिए टेलीस्कोप और माइक्रोस्कोप ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं बोर्ड एग्जाम के लिए, और एक लॉन्ग क्वेश्चन आपको आएगा टेलीस्कोप से। ठीक है ना, तो टेलीस्कोप का डेफिनेशन एक बार देख लीजिए। वह ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट जिसके हेल्प से हम बहुत दूर रखे ऑब्जेक्ट का क्लियर और मैग्नीफाइंग इमेज देख पाते हैं, उसे टेलीस्कोप कहते हैं। अब देखिए कौन-कौन से टेलीस्कोप हम अपने डेली लाइफ में यूज करते हैं। टाइप्स ऑफ टेलीस्कोप। टेलीस्कोप हम बहुत टाइप के यूज करते हैं, जैसे पहला एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप, एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप, दूसरा रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप, तीसरा टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप, चौथा न्यूटोनियन टेलीस्कोप, पांचवा गैलीलियन टेलीस्कोप। बहुत सारे टेलीस्कोप हैं अपने डेली लाइफ में हम यूज़ करते हैं। तो एक बार आप फिर रिवाइज कर लें कि टेलीस्कोप क्या है और कितने टाइप का होता है। तो वह ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट जिसके हेल्प से हम बहुत दूर की चीज़ों का क्लियर और मैग्नीफाइंग इमेज देखते हैं, उसे टेलीस्कोप कहते हैं। और डेली लाइफ में हम जो टेलीस्कोप यूज करते हैं उसमें कुछ नाम हमने आपको बताए, जैसे astronomical telescope, reflecting telescope, terrestrial telescope, Newtonian telescope, Galilean telescope, तमाम तरह के टेलीस्कोप हम अपने डेली लाइफ में यूज करते हैं। इसमें आपके सिलेबस में एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप और रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप दो है, तो आपको ये दो टेलीस्कोप पढ़ना है। और यदि आप टेलीस्कोप कायदे से पढ़ लिए हैं तो माइक्रोस्कोप का डेरिवेशन आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो अब पहली हेडिंग लिखिए, astronomical telescope. Astronomical telescope. Astronomical telescope का डेफिनेशन कि वह ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट जिसके हेल्प से हम हेवनली बॉडीज यानी जितने भी प्लेनेट हैं, सैटेलाइट्स हैं, यानी जो अंतरिक्ष में बॉडीज़ हैं, सैटेलाइट है, प्लेनेट हैं, स्टार हैं, कॉमेट्स हैं, उनका क्लियर और मैग्नीफाइंग इमेज इसी के हेल्प से देखते हैं। तो इसका डेफिनेशन लिख लीजिएगा कि an optical instrument from which we can see the clear and magnifying image of heavenly bodies. ठीक, वो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट जिसके हेल्प से हम हेवनली बॉडीज़ यानी आकाशीय पिंडों का क्लियर और मैग्नीफाइंग इमेज देखते हैं, उसको एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप कहते हैं। ठीक है, अब एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप का डेफिनेशन के बाद कंस्ट्रक्शन पर आइए। ठीक है, कंस्ट्रक्शन। एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप एक सिलिंड्रिकल स्ट्रक्चर है, ये सिलेंडर जैसा होता है। इसके दोनों एंड पर एक एक ए क्रोमैटिक कॉन्वेक्स लेंस लगे होते हैं, यानी ये जो लेंस लगे हैं ये सिंपल लेंस नहीं है, ए क्रोमैटिक कॉन्वेक्स लेंस हैं दोनों एंड पर। तो कंस्ट्रक्शन में ये लिखना है कि एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप एक सिलिंड्रिकल कंस्ट्रक्शन है जिसके दोनों एंड पर एक एक ए क्रोमैटिक कॉन्वेक्स लेंस लगे होते हैं। एक कॉन्वेक्स लेंस जो बड़े फोकल लेंथ और बड़े अपर्चर का होता है उसे ऑब्जेक्टिव लेंस, यानी ये ऑब्जेक्टिव लेंस हो गया, और दूसरा लेंस जो छोटे फोकल लेंथ और छोटे अपर्चर का होता है उसे आई लेंस कहते हैं। ऑब्जेक्टिव लेंस फिक्स होता है, आई लेंस मूवेबल होता है। ऑब्जेक्टिव लेंस हमेशा ऑब्जेक्ट के सामने रखा जाता है और आई लेंस हम आँख के सामने रखते हैं। आई लेंस को आप आगे पीछे खिसका सकते हैं। ऑब्जेक्टिव लेंस और आई लेंस के बीच के डिस्टेंस को टेलीस्कोप की लेंथ कहते हैं। एक बार फिर समझ लें डेफिनेशन। एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप एक सिलिंड्रिकल कंस्ट्रक्शन है जिसके दोनों एंड पर एक एक ए क्रोमैटिक कॉन्वेक्स लेंस लगे होते हैं। एक कॉन्वेक्स लेंस बड़े फोकल लेंथ और बड़े अपर्चर का होता है जिसे ऑब्जेक्टिव लेंस कहते हैं। दूसरा लेंस छोटे फोकल लेंथ और छोटे अपर्चर का होता है जिसको हम आई लेंस कहते हैं। ऑब्जेक्टिव लेंस फिक्स होता है और आई लेंस मूवेबल होता है। ऑब्जेक्टिव लेंस हमेशा ऑब्जेक्ट की तरफ रखा जाता है और आई लेंस हमेशा आँख की तरफ रखा जाता है। ऑब्जेक्टिव लेंस और आई लेंस के बीच का डिस्टेंस टेलीस्कोप की लेंथ कहलाती है। टेलीस्कोप की लेंथ निकालने के लिए न्यूमेरिकल भी आता है और आपको निकालना भी होता है डेरिवेशन में भी। तो टेलीस्कोप का डेफिनेशन बता दिया मैंने, टेलीस्कोप का कंस्ट्रक्शन बता दिया। अब एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप का मैग्नीफाइंग पावर लिखिए। मैग्नीफाइंग पावर, मैग्नीफाइंग पावर, तो मैग्नीफाइंग पावर का फार्मूला है the ratio of angle formed by final image at eye lens. Magnifying power को कैपिटल एम से लिखते हैं, तो मैग्नीफाइंग पावर यानी कैपिटल एम का डेफिनेशन होगा। फार्मूला पहले लिख लीजिए, फिर उसी से डेफिनेशन निकाल दिया जाएगा। The ratio of angle formed by final image at eye Angle formed by final image at eye, इसको हम बीटा से लिखते हैं, upon angle formed by object when object is at real position, इसको अल्फा से लिखते हैं। यानी मैग्नीफाइंग पावर का फार्मूला हो जाएगा बीटा बाई अल्फा। रियल में ये है क्या, फाइनल इमेज आई लेंस पर एंगल आप कितना एंगल फॉर्म कर रहा है, ऑब्जेक्ट रियल पोजीशन से कितना एंगल फॉर्म कर रहा है, ये चीज़ जब अभी डेरिवेशन हम करेंगे तो आपको पूरी तरह से क्लियर हो जाएगी, परेशान मत होना। तो आप यहाँ पर अभी केवल डेफिनेशन लिख लीजिए मैग्नीफाइंग पावर का। तो डेफिनेशन यही होगा कि the ratio of angle formed by final image at eye lens to the angle formed by object when object is at real position is called magnifying power, it is denoted by capital M. ठीक है, अब जब इसका हम डेरिवेशन करेंगे, मैग्नीफाइंग पावर टेलीस्कोप का निकालेंगे, तो उस समय आपको बीटा क्या है, अल्फा क्या है, बड़ा आसानी से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो हम बेटा इधर आपको वीडियो नहीं डाल पा रहे थे, मोबाइल में कुछ डिफेक्ट था। अब मोबाइल बन गई है, अब हम एक एक दिन में दो दो वीडियो डालकर जल्दी से आपका सिलेबस कंप्लीट करेंगे। आज इतना ही, क्योंकि इसके बाद के जो डेरिवेशन हैं वो काफ़ी लंबे हैं, तो इसको हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बनाएंगे। Thank you.